26 जनवरी 2023 स्वतंत्रता दिन के त्योहार के ऊपर आज हम free path lab software launch कर रहे हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल ही Free है। ध्यान में रखिए, ये जो स्टार्टअप कर रहे हैं, जिनका बजट कम है, छोटी laboratory है, पेशेंट को लैब का रिपोर्ट बना के देना है कि भाई कौन सा टेस्ट किया, उसका क्या चार्जेस है, रिसिप्ट वगैरह देनी रहती है, उसके नॉर्मल वैल्यूज़ क्या है और पेशेंट का टेस्ट का रीडिंग क्या आया। इतनी रिसिप्ट देने के लिए ये वाला सॉफ्टवेयर हम लॉन्च कर रहे हैं, Free Path Lab Software. पूरे सॉफ्टवेयर की डिटेल आज इस वीडियो के अंदर देंगे हम, कैसे डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है और ऑपरेट करना है। तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हमें हमारी वेबसाइट पे चले जाना है, Billing Software Guru. ये वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां पर भी ये सॉफ्टवेयर की लिंक दी गई है। ये Billing Software Guru में मेडिकल पार्ट है। मेडिकल सेगमेंट के अंदर काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर है, जिसमें यहाँ पर आप फाइंड करोगे Free Path Lab Software. यहाँ पर pathology laboratory मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर भी है जो चार्जेबल बेस के अंदर है, जिसके अंदर पेशेंट को व्हाट्सएप हो जाए रिपोर्ट, ये सब सुविधाएं भी है। ये दोनों सॉफ्टवेयर टोटली अलग है। तो ये वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके आप Free एक्सपेक्ट मत करना, ये चार्जेबल सॉफ्टवेयर है दोस्तों। Free वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर जाना है, Free Path Lab Software, यहाँ पर क्लिक कर दो। ये सॉफ्टवेयर यहाँ पर से आपको उसकी पूरी स्क्रीन दिख जाएगी, Free Path Lab Software. ये देखिए यहाँ पर ये पूरा ब्लॉग भी इसी के ऊपर है कि पूरा सॉफ्टवेयर कैसे ऑपरेट करना है। स्क्रीन वाइज हमने डिटेल दी हुई है कि सॉफ्टवेयर पूरा कैसे ऑपरेट होगा, तो आप इसकी भी सहायता ले सकते हो। अब हम यहाँ पर चले जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर यह डाउनलोड का बटन है, उसके ऊपर क्लिक कर देंगे। डाउनलोड का बटन दबाते ही सॉफ्टवेयर सीधा हमको हमारे फोल्डर एक्सप्लोरर के अंदर ले जाएगा। हमको जहां पर भी ये सेटअप फाइल स्टोर करनी है वहां पर इसको स्टोर कर सकते हैं दोस्तों। मैं यहाँ पर ये हमारे डेस्कटॉप के ऊपर ही इसको स्टोर कर रहा हूँ, सेव दबा दिया। ये देखिए तुरंत ही सॉफ्टवेयर की सेटअप फाइल सेव हो गई, डेस्कटॉप के ऊपर आ गई। चलो डेस्कटॉप पे चले जाते हैं। ये रहा हमारा सेटअप फाइल, इसको इंस्टॉल करना है। डबल क्लिक कर दिया, मोर इन्फो रन एनीवे। ये सॉफ्टवेयर का इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गया दोस्तों। मैं लाइव दिखा रहा हूँ पूरा कैसे इंस्टॉलेशन होता है स्टेप बाय स्टेप। यहाँ पर ये देखिए Free Path Lab Software लिख के आ गया। By default software D drive के अंदर इंस्टॉल होगा। आपके पास डी ड्राइव नहीं है तो ब्राउज दबाकर आप किसी और ड्राइव में भी इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। मैंने यहाँ नेक्स्ट दबा दिया, फिर से नेक्स्ट कर दिया, create desktop icon, quick launch icon आ गया, नेक्स्ट कर दो, इंस्टॉल कर दो।
पूरी 10 सेकंड में नहीं लगी है इंस्टॉलेशन खत्म होने में दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर Free Path Lab Software का आइकन आ गया। मैं इसको अभी लॉन्च नहीं करूँगा, इसको मैं फिनिश कर देता हूँ। कई लोग बहुत ही जल्दी कर देते हैं और सॉफ्टवेयर चालू कर देते हैं, फिर हमको कॉल करते हैं कि सॉफ्टवेयर चालू नहीं हुआ। ये सॉफ्टवेयर अभी इंस्टॉल नहीं हुआ, इसके सपोर्ट सेटअप फाइल हमको अभी इंस्टॉल करनी बाकी है। तो मैं यहाँ पर आइकन में चला जाऊंगा, ओपन फाइल लोकेशन दबाऊंगा, ताकि ये हमने सॉफ्टवेयर जहां पे इंस्टॉल किया है वो फोल्डर के अंदर ले जाएगा। ये देखो, ये माई पीसी के अंदर डी ड्राइव के अंदर Free Path Lab Software करके फोल्डर बना है, जहां पर सेटअप करके एक फोल्डर आ गया है। ये देखिए, ये सेटअप फोल्डर के अंदर चले जाओ। यहाँ पर हमने ऑलरेडी एक DLL support setup file जो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए ज़रूरी होती है वो हमने रखी हुई है, इसको भी इंस्टॉल करना है। डबल क्लिक कर दिया, नेक्स्ट दबा दिया, इंस्टॉल कर दिया। ये फाइल इंस्टॉल होने के लिए भी 4-5 सेकंड लगेगा और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाएगा। ये बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर इस टाइप की एरर आएगी, ये भी देख लीजिए। यहाँ पर ये DLL OCX file को, विंडोज़ की फाइल को यूज़ करता है, जो यूज़ हो रही है ऐसा मैसेज है, हमको यहाँ पर इग्नोर प्रेस कर देना है। ये फिनिश हो गया। ये देखो, सिंपली ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया दोस्तों। आपको कुछ हेल्प चाहिए तो ये टीम व्यूअर क्विक सपोर्ट आप स्टार्ट करके हमारी हेल्प ले सकते हो। हमारा हेल्प व्हाट्सएप नंबर है nine seven two seven nine triple five one four. Office hours के दौरान, इंडियन ऑफिस आवर्स के दौरान आप हमको व्हाट्सएप पे हेल्प मांग सकते हो। तो ये सॉफ्टवेयर का इंस्टॉलेशन हो गया दोस्तों। अब हम सेकंड पार्ट में चले जाते हैं, सॉफ्टवेयर को स्टार्ट कर देते हैं। ये Free Path Lab Software का आइकन है, इसको डबल क्लिक कर दिया, सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो गया। ये देखिए, यहाँ पर ऑलरेडी हमने एक कंपनी क्रिएट करके रखी हुई है। इसमें खास ध्यान रखना है, आपको क्रिएट न्यू कंपनी नहीं दबाना है, क्योंकि हमने सब सेटिंग और टेस्ट के लोड सब यहाँ पर करके रखे हुए हैं। आप नई कंपनी क्रिएट करोगे तो Path Lab Software के सभी फील्ड्स यहाँ पर डिस्प्ले नहीं होंगे दोस्तों। तो आपको यही ध्यान रखना है, ये Free Path Lab Software के ऊपर ही डबल क्लिक कर देना है। ये मैंने डबल क्लिक कर दिया, सॉफ्टवेयर के अंदर में चला गया। यहाँ पर एडमिन और वन यूजर आईडी है, नेक्स्ट कर दिया, वन के ऊपर ही यूजर पासवर्ड के अंदर वन है और मैं यहाँ पर लॉगिन कर रहा हूँ। ये सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो गया दोस्तों। सबसे पहले मैं चला जाता हूँ यहाँ आइटम्स के अंदर, ये मेनू है, यहाँ से भी ओपन होता है और मास्टर के अंदर यहाँ आइटम से भी ओपन होगा।
सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये सॉफ्टवेयर का यही है दोस्तों। हमने यहाँ पर सभी जो भी लैब के टेस्ट है उसकी डिटेल डाल के रखी हुई है और उसके शॉर्ट नेम भी डाल के रखे हुए हैं। समझो कि हमको सीबीसी यूज करना है, तो सीबीसी के सभी टेस्ट को देखने के लिए हम यहाँ आइटम नेम के ऊपर क्लिक करके आइटम ग्रुप नेम सिलेक्ट करेंगे लिस्ट में से और यहाँ पर लिख देंगे कंप्लीट ब्लड टेस्ट। ऐसा थोड़ा भी लिख सकते हो और ओके का यहाँ पर बटन है, ये दबा दिया। ये देखिए CBC one two three four five six eighteen test हमने ऑलरेडी आपको दिए हुए हैं दोस्तों। इसके अंदर ये देखिए ये ब्लड सेल्स, बेसोफिल्स, ये सभी हीमोग्लोबिन, सब डिटेल यहाँ पर आ गई। आपको इसके अंदर कोई टेस्ट नहीं चाहिए तो इसके ऊपर ऐसे डबल क्लिक कर लीजिए। जैसे डब्ल्यूबीसी मॉर्फोलॉजी आप नहीं बनाने वाले हो, आप उसका टेस्ट नहीं करते हो, तो डबल क्लिक कर दिया और यहाँ पर ये डिलीट का बटन दबा दिया। यस, यहाँ पर मैं क्लोज कर रहा हूँ इसको, रिफ्रेश के लिए ओके करूंगा। ये देखो ये चला गया। तो इस तरीके से आप पूरा सॉफ्टवेयर का सेटअप कर सकते हो, सभी टेस्ट अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। अब आ गई प्राइसेस की बात। भाई कुछ लोग होते हैं जो टेस्ट वाइज प्राइस लेते हैं, जैसे कि भाई मैं ए टिपिकल का मैं चार्ज लूंगा पचास रुपया, तो मुझे यहां पर जाकर सेल प्राइस में जाकर पचास रुपया लिखना है, अपडेट कर देना है। अब मैं ओके करूंगा, ये देखो ये पचास रुपया हो गया। बैंड सेल का मैं सेवेंटी फाइव रुपीस लेने वाला हूं, तो मैं यहां पर सेवेंटी फाइव रुपीस लिख दूंगा, अपडेट कर दूंगा, ओके कर दिया। तो आप देख पाओगे ये टेस्ट वाइज सेटिंग हो गया। कुछ लोग कहेंगे नहीं हम पूरा complete blood count CBC test का ही चार्ज ले लेंगे पेशेंट के पास से और उसका ये सब डिटेल करके दे देंगे। तो कोई भी एक टेस्ट के अंदर, जैसे मैं समझ रहा हूँ हिलोमो हीमोग्लोबिन, तो उसमें मैं टू फिफ्टी रुपीज पूरे ग्रुप का ही लिख दूंगा। यहाँ पर ये ग्रुप है, ये देखिए यहाँ कंप्लीट ब्लड काउंट ये लिखा हुआ है। ये स्ट्रक्चर भी समझ लीजिए आप, ताकि कोई नया टेस्ट बनाना हो तो आपको समझ में आए। मैं इसको अपडेट कर रहा हूँ, मुझे एक नया टेस्ट बनाना है तो मैं सीबीसी 18 के अंदर डाल दूंगा। न्यू कर दिया, न्यू सीबीसी टेस्ट। यहाँ पर जैसा लिखोगे वैसा ही रिपोर्ट के अंदर प्रिंट होगा। कैपिटल नॉन कैपिटल आपको कैसा चाहिए वो आप कर सकते हो। एंटर करने से ये पहला कैरेक्टर कैपिटल में ले लेगा, आपको पूरा एज it is रखना है तो सी बी सी करके टैब का बटन दबा दीजिए। यहाँ पर शॉर्ट नेम है, ये जब आप रिपोर्ट बनाओगे तब ये काम लगता है। मैं यहाँ पर सी बी सी 18 लिख देता हूँ, तो ये सर्च के दौरान ये इजी पड़ जाता है। फिर मुझे कीबोर्ड के ऊपर से एंटर का की प्रेस करना है, ये बहुत जरूरी है। आप डायरेक्ट माउस से ऐसे यहाँ पर ये फील्ड नहीं सिलेक्ट कर सकते, आपको एंटर की की प्रेस करना है, टेक्स्ट में जीरो कर देना है, यहाँ पर कंपनी में पैथ लैब सिलेक्ट कर लो और यहाँ पर सभी ग्रुप्स आ गए। ये देखिए, मैंने यहाँ पर already complete blood count test बना के रखा हुआ है तो मैं सिलेक्ट कर लूंगा। कोई ग्रुप में नहीं है तो आप यहाँ पर प्लस दबाकर नया ग्रुप क्रिएट भी कर सकते हो। ये देखिए, इस तरीके से नया ग्रुप भी बनता है। आपको कोई ग्रुप नहीं चाहिए तो आप वो ग्रुप को सिलेक्ट करके यहाँ पर यह डिलीट का बटन भी दबा सकते हो। यदि वो ग्रुप के अंदर कोई टेस्ट अवेलेबल नहीं है तो आप उसको इजीली डिलीट कर सकते हो। जैसे ये न्यू ग्रुप सील बनाया था, डिलीट दबाया, ये डिलीट हो गया। इस तरीके से आप प्लस या पेन से यूज कर सकते हो। ये ग्रुप का अलग से मास्टर है, यहाँ पर मास्टर में आइटम ग्रुप, वहां पर जाकर भी आप इसको सेपरेटली मैनेज कर सकते हो। आप जितने टेस्ट करते हो उतने ही रखो, बाकी के निकाल दो ताकि आप इजीली फटाफट सर्च करके जब पेशेंट आए तो उसका लैब रिपोर्ट बना सके। अब मैं यहाँ पर कंप्लीट ब्लड काउंट लिख देता हूँ, एंटर दबा दिया। ये न्यू सीबीसी टेस्ट मेरा कौन से यूनिट के अंदर मेजर होने वाला है वो भी हमने यहाँ पर पूरा दे के रखा हुआ है। जैसे भाई ये सेल्स है तो नंबर ऑफ सेल्स वाला ऑप्शन टिक कर दिया। मुझे यहाँ पर भी यदि नया यूनिट बनाना है तो मैं प्लस दबाकर नया यूनिट क्रिएट कर सकता हूँ, एग्जिस्टिंग यूनिट को डबल क्लिक करके डिलीट कर सकता हूँ, या किसी यूनिट में मुझे एडिटिंग करना है तो पेन का बटन दबाकर उसी यूनिट को मैं एडिट करके अपडेट भी कर सकता हूँ। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल है। मैंने यहाँ सेल सिलेक्ट कर लिया, कर्सर यहाँ मेंटेन बैच पे जाएगा जहाँ कुछ नहीं करना है, एंटर दबा दिया। तीन एडिशनल फील्ड हमने इसी सॉफ्टवेयर में बनाए। सबसे पहला है रिजल्ट। ये जब पेशेंट के टेस्ट की एंट्री होगी तब ये रिजल्ट की एंट्री होगी। फिर मैं एंटर कर दूंगा, यहाँ कुछ नहीं करना है। हमें यहाँ नॉर्मल रेंज ऐड करना है कि भाई न्यू सीबीसी टेस्ट वाला जो ये रिपोर्ट है उसका नॉर्मल रेंज है 5000 सेल्स टू 7000 सेल्स। समझो मेल फीमेल दोनों के अलग अलग आंकड़े हैं तो आप यहाँ ऐसे मेल करके 5000 टू 7000 कॉमा करके फीमेल कर दो, भाई फीमेल का ये आंकड़ा आएगा 4000 टू 8000 सेल्स। ये सेल के बारे में, ये रिपोर्ट के बारे में, ये टेस्ट के बारे में कुछ अलग से इंफॉर्मेशन देनी है तो वो भी आप यहाँ पर टाइप कर सकते हो जो रिपोर्ट के अंदर प्रिंट हो जाएगी। जब टेस्ट बनाओगे तब भी ये आप मैन्युअली टाइप कर सकते हो। एक्स्ट्रा डिटेल्स अबाउट टेस्ट ये लिख दिया, एंटर कर दिया। यहाँ पर ये प्राइस आ गया। यदि टेस्ट वाइज प्राइस मैनेज करते हो तो ये टेस्ट की प्राइस यहाँ पर लिख दो, और ग्रुप वाइज करते हो तो कोई ग्रुप का कोई भी एक टेस्ट है उसके अंदर वो प्राइस आप डाल सकते हो। मैं यहाँ पर 65 लिख देता हूँ। अब मुझे कुछ नहीं करना है, मैं यहाँ पर ये सेव का बटन दबा देता हूँ दोस्तों।
सेव कर दिया, ओके कर दिया, इसको क्लोज कर रहा हूं। अब मैं फिर से आइटम में चला गया और यहाँ आइटम ग्रुप नेम सिलेक्ट करके कंप्लीट सिलेक्ट करके यहाँ ओके दबाऊंगा तो ये देखिए यहाँ पर ये न्यू सीबीसी टेस्ट आ गया, जिसको हमने नंबर दिया हुआ है सी बी सी एटीन। तो इस तरीके से पूरा सॉफ्टवेयर मैनेज होगा दोस्तों। अब ये टेस्ट हो गया, टेस्ट का ग्रुप बन गया, तो सबसे बड़ा काम मास्टर का बन गया। यहाँ पर इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बटन भी है। यहाँ पर आप एक्सपोर्ट का बटन दबा दोगे तो ये सब टेस्ट जो भी बनाए हुए हैं, यहाँ मैं कंप्लीट ब्लड टेस्ट निकाल दूंगा, ओके करूंगा और एक्सपोर्ट दबाऊंगा और ओके दबाऊंगा तो ये सभी टेस्ट एक्सेल की शीट में एक्सपोर्ट हो जाएंगे दोस्तों। ये देखिए एक्सेल की शीट यहाँ पर ओपन हो गई है, जितने भी लैब टेस्ट के रिपोर्ट है सब यहाँ पर ट्रांसफ़र हो गए। उसके यूनिट्स क्या है, उसके प्राइसेस वगैरह क्या है, ये सब डिटेल एक्सेल में ट्रांसफ़र हो जाती है। इसको मैं बंद करता हूँ। समझो मुझे किसी रिपोर्ट को या मेरे पास एक्सेल का डेटा है, मुझे वो सॉफ्टवेयर के अंदर इंपोर्ट करना है, तो मैं सबको ऐसे मैन्युअली बार बार जाकर मैं डिलीट कर सकता हूँ और इसके बाद मैं एक्सेल में से ही इंपोर्ट कर सकता हूँ। इंपोर्ट करने के लिए स्पेसिफिक हमने शीट बना के रखी हुई है, वो शीट हम दिखा देते हैं आपको। हमारे सॉफ्टवेयर जहां पर इंस्टॉल हुआ है वो सॉफ्टवेयर के फोल्डर के अंदर ही चले जाएंगे दोस्तों। यहाँ पर राइट क्लिक कर दिया, ओपन फाइल लोकेशन दबा दिया। यहाँ पर ये डेमो करके एक फोल्डर होगा, ये डेमो के अंदर ये बुक वन करके फाइल है। ये हमने दिखाया हुआ है कि किस तरीके से आप लैब टेस्ट के रिपोर्ट को इंपोर्ट कर सकते हो। तो आप बाकी के ये सब फील्ड को इस तरीके से आप रिमूव कर दो, डिलीट कर दो। इस तरीके से जितने भी रो है आप डिलीट कर दो। आपका जो भी टेस्ट का नाम है वो यहाँ पर टाइप कर देना है आपको। टेस्ट का नाम यहाँ पर आ जाएगा। ये कंपलसरी फील्ड है, यहाँ जीरो जीरो टाइप कर दो। कंपनी में पैथ लैब लिख दो। यहाँ ग्रुप में आपको आपका जो भी टेस्ट का जो ग्रुप आता है उसको लिख दो। ये यूनिट है, यहाँ पर आप यूनिट को तीन जगह लिखना है, इसलिए हमने कलर में लिखा हुआ है। कन्वर्जन फैक्टर में एक लिखना कंपलसरी है। जो भी प्राइसेस है वो ये कॉलम में डाल दो। यहाँ पर दिखाया हुआ है, बैच नंबर लिखने की जरूरत नहीं, बारकोड लिखने की जरूरत नहीं है। ये है ऑप्शनल फील्ड टू और ऑप्शनल फील्ड वन, ये नॉर्मल वैल्यूज है और ये है, ये आपका रिजल्ट वैल्यू है और ये नॉर्मल वैल्यू है। यहाँ पर आप नॉर्मल वैल्यू टाइप करना है और कुछ अलग से डिटेल है तो ऑप्शनल फील्ड थ्री के अंदर आप यहाँ पर टाइप कर सकते हो दोस्तों।
इसके बाद हम आगे चले जाते हैं। टेस्ट ग्रुप का कोई नाम है, कोड है जो हम रिपोर्ट बनाते वक्त इसको यूज करेंगे, वो यहाँ पर लिख देना है। इस तरीके से पूरी Excel Sheet आपकी तैयार हो जाएगी। इसी फॉर्मेट में लिख के आप ये फॉर्मेट को इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे मैं आपको अभी इंपोर्ट करके दिखाऊंगा। मैं यहाँ डबल क्लिक कर रहा हूँ, मैं यहाँ एक नया टेस्ट बना देता हूँ। यहाँ पर मैंने जीरो लिख दिया, यहाँ पर पैथ लैब सिलेक्ट कर लिया, न्यू कोविड टेस्ट। तो ब्लड कोविड टेस्ट के लिए इसको न्यू कोविड टेस्ट कर देते हैं। मैं यहाँ मैंने लिख दिया कोविड, ये एक नया ग्रुप आ गया। सॉल्ट में कुछ नहीं, यूनिट में क्या आएगा भाई, ये वैल्यू तो हमारी पॉजिटिव नेगेटिव ही होती है, तो मैं यहाँ पर डैश कर रहा हूँ। यहाँ पर भी मैंने डॉट कर दिया यूनिट में, कन्वर्जन फैक्टर में वन लिख दिया, प्राइस पर में मैंने डॉट कर दिया। भाई मैं कोविड टेस्ट का साढ़े तीन सौ रुपया लेने वाला हूँ तो साढ़े तीन सौ कर दिया। यहाँ ऑप्शनल फील्ड में कुछ नहीं है, यहाँ पर नॉर्मल और पॉजिटिव और नेगेटिव वही चीज़ आती है, तो यहाँ पर मैं कुछ लिखने वाला नहीं हूँ। और यहाँ शॉर्ट नेम के अंदर मैं लिख देता हूँ कोविड। तो ये मैंने डेटा भर दिया। ये पहली लाइन है, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ, ये आपके ध्यान में रहे उसके लिए ये चीज़ है। अब मैं ये रो को रिमूव कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप मल्टीपल डेटा यहाँ पर फिलअप कर दो। एक साथ काफ़ी सारा डेटा मत डालो, पंद्रह बीस पंद्रह बीस लाइनें डालो ताकि आपको समझ में आए कि भाई डेटा बराबर ट्रांसफ़र हुआ है कि नहीं। क्योंकि आप हमसे हेल्प मांगोगे तो हम उसका चार्ज मांगेंगे वन टाइम, क्योंकि ये Free Software है, आपको खुद करना है, खुद सीखना है। हमने वीडियो में सब कुछ बता दिया है। अब ये मैं इंपोर्ट करके दिखाता हूँ। इसको मैंने बंद कर दिया, ये फाइल यहाँ पर है, मैंने सॉफ्टवेयर स्टार्ट कर दिया। मैं यहाँ इंपोर्ट दबाऊंगा, सिलेक्ट वाला बटन प्रेस करूंगा और यहाँ पर मैं मेरे फोल्डर में चला जाऊंगा। This PC में डी ड्राइव में मैंने Free Path Lab Software करके फोल्डर बनाया है, उसमें डेमो करके फाइल है, उसमें ये रहा path lab with data final. Open कर दिया। From row to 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 row भी टू भी आएगा क्योंकि दो लाइन है, पहली लाइन तो टाइटल वाली है। यहाँ जितने रो है वो आप टाइप कर सकते हो। ये मैंने इंपोर्ट का बटन दबा दिया, यस कर दिया। ये देखो वन रिकॉर्ड सक्सेसफुली फेच्ड। आप देखोगे कि कोविड लिखते हैं, परसेंटेज लिख के कोविड मारते हैं ताकि वो कोविड जहां लिखा होगा सर्च होके आ जाएगा। ये देखिए new Covid test three fifty rupees rate भी आ गया, इसका शॉर्ट नेम भी आ गया, ग्रुप भी बन गया और प्राइस भी आ गया।
तो इस तरीके से इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों, और टेस्ट का आप खुद अपने हिसाब से आपका अपना मास्टर बना सकते हो। तो ये हो गया सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट। अब हम चले जाते हैं रिपोर्ट बनाने की ओर। बहुत ही सिंपल है, देखो सॉफ्टवेयर में कुछ स्क्रीन ही नहीं है, मास्टर में आइटम है, आइटम ग्रुप है, दो ही चीज काम की और तीसरा है यूनिट का मास्टर। अब मैं एंट्रीज में चला गया, एंट्रीज में देखो ये सेल ही लिखा हुआ है, एक ही चीज है जिसके अंदर हमारी रिसिप्ट भी बन जाएगी और लैब का रिपोर्ट भी बन जाएगा। और फिर यहाँ पर रिपोर्ट है, सेल रजिस्टर, जितने भी रिपोर्ट्स बनाए उसके, बस बात खत्म हो गई। अब हम चले जाते हैं सेल के ऊपर, ये यहाँ से भी ओपन होता है और राइट साइड के मेनू में यहाँ सेल के ऊपर क्लिक करने से भी सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर से मैंने ओपन कर दिया, ये सेल्स की स्क्रीन स्टार्ट हो गई। हम देखेंगे यहाँ पर ये पुराने दिन को यहाँ पर करेंगे, एक भी टेस्ट बना हुआ नहीं है, बाकी यहाँ पर पूरा लिस्ट आ जाता है और उसका अमाउंट भी आ जाता है। अब मैं एक टेस्ट बनाता हूं आपके सामने, ये न्यू का बटन दबा दिया, तारीख आ गई, जो सिस्टम की बाय डिफॉल्ट डेट होगी वो यहाँ पर आ जाएगी। आप इसको खुद मैन्युअली एडिट भी कर सकते हैं अलग-अलग तारीख में। एंटर कर दिया, कैश क्रेडिट पेशेंट पेमेंट कैसे करता है वो आप यहाँ पर डिटेल डाल सकते हो। मैं कैश सिलेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ पर पेशेंट का नाम एंटर करना है, तो नाम एंटर करने के लिए नया नाम यहाँ प्लस दबाकर आपको क्रिएट करना है। पेशेंट का नाम लिख देता हूँ ममता कुलकर्णी। पेशेंट का नाम लिख दिया, एंटर की की प्रेस करना जरूरी है ताकि प्रिंट नेम में भी सेम रिकॉर्ड आ जाता है। यहाँ पर कस्टमर सिलेक्ट कर दो और ये एड्रेस के पहले कॉलम में आप उसका एज डाल दो, एज 43 इयर्स और सेक्स फीमेल। ये डिटेल आपकी रिपोर्ट में प्रिंट होने वाले। बाकी की पेशेंट की डिटेल आपको स्टोर करनी है तो कर सकते हो, बाकी रिपोर्ट और रिसिप्ट के लिए इतनी डिटेल काफी है। यहाँ पर मैं सेव का बटन प्रेस करूंगा, ओके करूंगा, ये सीधा ये देखो यहाँ पर ये डिटेल आ गई नाम। मुझे एंटर की की प्रेस करना है, लोग सीधा यहाँ पर आइटम नेम में चले जाते हैं, ऐसा नहीं करना है। आपको पेशेंट का नाम सिलेक्ट करने के बाद एंटर की प्रेस करना है, Lab Report लिख के आएगा, इसको भी एंटर दबा देना है। यहाँ पर वाउचर नंबर और बिल नंबर अपने आप आ जाएगा। एंटर एंटर कर दिया और फिर एंटर करोगे तो यहाँ पर ये पूरा लिस्ट ओपन हो जाएगा दोस्तों। देखो अब मुझे सीबीसी का रिपोर्ट पेशेंट के लिए निकालना है तो मैं सीबीसी टाइप करूंगा तो ये देखो हमने जितना सीबीसी ग्रुप शॉर्ट नेम में लिखा हुआ है सब यहाँ पर आ गया। मैं यहाँ सीबीसी 1 कर लेता हूँ, उसका रिजल्ट जो भी आता है पेशेंट का लिख दिया। नॉर्मल रेंज यहाँ पर मास्टर में नहीं लिखा हुआ इसलिए यहाँ पर नहीं आया है, हालांकि मुझे यहाँ पर नॉर्मल रेंज लिखना है तो मैं लिख सकता हूँ। एक्स्ट्रा डिटेल्स भी मुझे ये रिपोर्ट के बारे में टाइप करनी है तो मैं यहाँ टाइप कर सकता हूँ जो रिपोर्ट में आएगा। फिर मैं एंटर दबाऊंगा, बाय डिफॉल्ट ये वन ही रहता है। प्राइस अपने आप पचास रुपया मैंने लिखी थी तो आ गई। फिर से मैं सीबीसी दबाऊंगा, सीबीसी टू आ गया, मैं यहाँ पर जीरो। अब समझो ये पेशेंट का जीरो टू रिजल्ट आया। अब ये कम है तो मैं यहाँ पर वी का सिंबल दबा सकता हूँ, लोअर का साइन इस तरीके से दबा के दिखा सकता हूँ। ये प्राइस आ गई। फिर से मैं सीबीसी करता हूँ, सीबीसी थ्री कर दिया। यहाँ पर समझो कि मेरा रिजल्ट हाई है, फाइव है, तो मैं हाई का भी सिंबल छः के ऊपर जो कैरेक्टर है उसको शिफ्ट दबाकर मैं यूज कर सकता हूँ। एक्स्ट्रा डिटेल्स टाइप करनी है तो कर सकता हूँ, वेरी हाई रिजल्ट ऐसा मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर। इसकी प्राइस मैंने नहीं लिखी है तो यहाँ नहीं आई, हालांकि मुझे टाइप करना है तो मैं टाइप भी कर सकता हूँ। हीमोग्लोबिन ले लेता हूँ मैं यहाँ पर सीबीसी सिक्स। भाई ये मेल पेशेंट है, फीमेल पेशेंट है, दोनों आ गया। ये देखो मैंने फोर्टीन रिजल्ट डाल दिया, ये टू फिफ्टी एक ग्रुप वाला प्राइस आ गया यहाँ पर। तो इस तरीके से भी हो जाता है। सीबीसी का हमने नया टेस्ट बनाया था वो भी ले लेते हैं एक यहाँ पर। तो ये देखो पूरी डिटेल आ गई। मैं यहाँ पर छह हज़ार वैल्यू डाल देता हूँ। यहाँ पर ये देखो एक्स्ट्रा डिटेल आ गई। मुझे इस टाइम पे भी कुछ एक्स्ट्रा लिखना है तो एक्स्ट्रा टाइप मैं यहाँ कर सकता हूँ जो हमारे रिपोर्ट में प्रिंट होगा। इसकी प्राइस भी आ गई। सीबीसी हो गया। अब हम सेरोलॉजी में करना है तो सेरोलॉजी ले लेते हैं। एस करेंगे तो देखो एस सी आर जीरो वन आ गया। यहाँ मैं हंड्रेड डाल देता हूं। इस तरीके से बन जाता है। मैंने कोविड बनाया था तो मैं कोविड भी लिख सकता हूं यहाँ पर। ये देखिए न्यू कोविड टेस्ट, मैं यहाँ लिख सकता हूं पॉजिटिव। तो इस तरीके से भी टेस्ट की डिटेल आ जाती है दोस्तों। तो आपने देखा कितना इजी है टेस्ट बनाना। यहाँ पर सिर्फ प्राइस दिखेगी आपको, वैल्यूज जो हमने डाली है वो नहीं दिखेगी। हालांकि हमको यदि चेंज करना है तो हम सिंपली यहाँ पर डबल क्लिक कर सकते हैं, ये ओपन हो जाएगा फिर से। ये मैंने प्लस गलती से दबा दिया, यहाँ पर से भी हम नया प्लस दबाकर नया टेस्ट बना सकते हैं और टेस्ट के अंदर पेन दबाकर एडिटिंग कर सकते हैं। एंटर कर दिया, ये देखो न्यू सीबीसी टेस्ट की डिटेल आ गई। मुझे यहाँ 6000 नहीं था वैल्यू, मेरा 6500 था तो मैं 6500 ऐसे कर सकता हूँ। यहाँ पर साइड में क्लिक करने से ये टेस्ट यहाँ पर आ गया, ये देखिए दोस्तों। तो इस तरीके से पूरा बन जाता है। आपको कोई टेस्ट रिमूव करना है तो आप उसको सिलेक्ट करके यहाँ कीबोर्ड के ऊपर से डिलीट करोगे तो वो डिलीट भी हो जाएगा दोस्तों। मुझे फिर से कुछ टाइप करना है, कोविड मुझे ले लेना है, मैं कोविड फिर से ले लूंगा। यहाँ पर मैं मुझे नेगेटिव लिखना है, तो इस तरीके से मैं एडिटिंग भी कर सकता हूं। तो ये हो गया। अब मुझे रेफर डॉक्टर का नाम लिखना है, मैं चार्जेस में चला गया, यहाँ नरेशन में मैं लिख देता हूं डॉक्टर मंथन पटेल। और यहाँ पर समझो ये पेशेंट का 14,500 है, लेकिन पेशेंट ने थाउजेंड रुपीज ही पे किया हुआ है, तो आप लिख सकते हो फोर जीरो फाइव रुपीज पेंडिंग, या आप लिख सकते हो थाउजेंड रुपीज कैश रिसीव्ड। ये आपके लिए है, ये रिमार्क के लिए है। तो ये यहाँ चार्जेस में से ओपन हुआ है, यहाँ आइटम्स में जाकर ये आपके सब टेस्ट है। अब मैं यहाँ पर ये सेव का बटन दबाऊंगा। दोस्तों काफी वीडियो लंबा हो जा रहा है, लेकिन सब डिटेल में दिखा रहा हूँ। बस ये हो गया, खत्म हो गया। अब यहाँ पर आपको असली रिजल्ट मिलने वाला है, रिपोर्ट ओके कर दिया। हमने इसके ऊपर काफी मेहनत की है ताकि आपको ये सॉफ्टवेयर यूजफुल लगे और इसका पेमेंट भी ना करना पड़े। ये प्रिंट बिल का बटन दबा रहा हूं दोस्तों, ये देखिए यहां पर ये स्क्रीन आ गया। यहां पर ये सब इग्नोर करना है, ट्रांसपोर्टर डुप्लीकेट कॉपी, यदि आपको दो कॉपी निकालनी है तो आप यहाँ पर टिक मार्क कर दीजिए। बाकी यहाँ पर है सब फॉर्मेट, ये देखिए पांच फॉर्मेट हमने दिए हुए हैं। रिपोर्ट बन गया। सबसे पहला रिपोर्ट देख लेते हैं, report one single page preview. Preview दबाते ही ये देखिए ये आपका रिपोर्ट बन गया। Free Path Lab Software, यहाँ एड्रेस वगैरह आ गया और ये माइक्रोस्कोप आ गया। आप बोलोगे ये Free Path Lab Software आ गया, ये हमको नहीं चाहिए, यहाँ पे तो हमारा नाम होना चाहिए। मैं दिखाऊंगा अब ये कि ये नाम भी कैसे चेंज हो जाएगा। यहाँ पर आप आपका खुद का लोगो डाल सकते हो, Crystal Report डाउनलोड करके रिपोर्ट फाइल के अंदर आप खुद का लोगो डाल सकते हो। हमें बोलोगे हम नॉमिनल चार्ज पाँच सौ रुपया चार्ज करके आपको ये कस्टमाइज करके भी दे सकते हैं। ये Lab Report टाइटल आ गया, आप देख पाओगे यहाँ देखो पेशेंट का नाम आ गया, एज सेक्स जो लिखा था वो आ गया और डॉक्टर मंथन पटेल रिफर्ड बाय में आ गया। रिपोर्ट का नंबर आ गया, रिपोर्ट का डेट आ गया। यहाँ पर आप देखोगे सिंगल पेज रिपोर्ट है तो टेस्ट ग्रुप में कंप्लीट ब्लड काउंट, ये पूरी डिटेल आ गई। यहाँ पर हमने एक्स्ट्रा डिटेल दी थी वो टाइप हो गई, ऑब्जर्व्ड वैल्यूज यहाँ पर आ गया, यूनिट्स उसके आ गए और उसके नॉर्मल रेंज आ गए। नीचे चले जाते हैं, टेस्ट ग्रुप कोविड आ गया जिसके अंदर नेगेटिव लिख के आ गया और सेरोलॉजी टेस्ट भी इसी के अंदर आ गया, मतलब तीनों ग्रुप एक ही के अंदर बन के आ गया, टाइमिंग आ गया, एंड ऑफ द रिपोर्ट.
प्रिंट करने के लिए आपको यहाँ पर ये प्रिंट वाला ये छोटा सा आइकन है वो दबाना है और ये रिपोर्ट प्रिंट हो जाएगा। इसका पीडीएफ भी बन सकता है, जो आप पीडीएफ बना के पेशेंट को दे सकते हो। उसके लिए डू पीडीएफ आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसको डिफॉल्ट करना पड़ेगा। डू पीडीएफ डाउनलोड करने की लिंक भी हमने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे लगा दी है दोस्तों। इसको क्लोज करने के लिए मैं क्लोज कर रहा हूं। अब ये नाम कैसे चेंज होता है वो मैं बता देता हूं। तो ये मैंने स्क्रीन बंद कर दिया, एस्केप दबाकर मैं यहाँ मास्टर में चला जाऊंगा। यहाँ पर है ये स्क्रीन कंपनी इन्फो। ये सॉफ्टवेयर स्टार्ट करके ही तुरंत भी हम ये चीज कर सकते हैं जो अब हम करने वाले हैं कंपनी इन्फो। हमें आपको ये इफेक्ट दिखाना था, इसलिए हम ये रिपोर्ट बनाने के बाद दिखा रहे हैं। अब ये इफेक्ट दिखा देते हैं। मैं यहाँ पर मेरा लैब का नाम लिख देता हूँ, मंथन पैथ लैब। मैंने यहाँ पर मेरा एड्रेस लिख दिया, Shrenik park, MG road, near railway station, Vadodara, Gujarat. मैं यहाँ मेरा मोबाइल का नंबर एडिट कर सकता हूँ और ये मैंने अपडेट कर दिया। ये कभी भी डिटेल हम एडिट कर सकते हो। हम क्रिएट न्यू करें, कंपनी क्रिएट करेंगे तो ये सब डिटेल नहीं आएगी, इसलिए हमको इसी फॉर्मेट में इसको एडिट करना है। क्लोज कर दिया। अब मैं मास्टर में जा रहा हूँ, क्लोज कंपनी दबा दिया, ओके कर दिया यहाँ पर। अब ये मैं क्लोज कर रहा हूँ। फिर से सॉफ्टवेयर को स्टार्ट करता हूँ, Free Path Lab Software. ये देखिए हमने जो पैथ लैब का नाम लिखा था वो आ गया, मनन मंथन पैथ लैब। डबल क्लिक कर दिया, सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। मैं एडमिन से भी लॉगिन कर सकता हूँ, एक से भी लॉगिन कर सकता हूँ। पासवर्ड एक ही, एडमिन का लॉगिन एडमिन है। ये देखिए ये सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो गया। अब मैं यहाँ सेल में जाऊंगा तो मुझे वो जो रिपोर्ट बनाया था वो दिखेगा। उसके अंदर डॉक्टर का नाम भी आ गया, कितना पैसा बाकी है वो भी आ गया और कितने रुपये का इनवॉइस बना था वो भी आ गया। मैं इसको डबल क्लिक करके कभी भी ओपन कर सकता हूं। अब मैं इसको प्रिंट में चला जाता हूं क्योंकि मुझे रिपोर्ट का फॉर्मेट देखना है दोस्तों। रिपोर्ट वन हमने देख लिया, अब हम देखते हैं report two, each group wise separate page preview. यहां पर क्या होगा दोस्तों कि तीन ग्रुप है हमारे, तो तीनों ग्रुप के अलग अलग बन जाएंगे। सबसे पहले आप देख पाओगे पैथ लैब का नाम और एड्रेस चेंज हो गया, तो ये हो जाता है। अब हम नीचे चले जाते हैं, देखो कंप्लीट ब्लड काउंट एक ही ग्रुप यहाँ पहले पेज पे आया, फिर यहाँ दूसरा पेज बन गया, पेज नंबर टू पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये कोविड का टेस्ट का एक अलग से पेज बन गया, बाकी कुछ नहीं है। मैं तीसरे पेज पे जाऊंगा, यहाँ पर ये सेरोलॉजी टेस्ट के भी वैल्यूज आ गए।
तो इस तरीके से ये पेज वाइज डेटा रिपोर्ट बनाता है और आपको इसको सिर्फ व्हाइट पेज डाल देना है, कुछ नहीं, आपके पास लेटर हेड नहीं है, कुछ नहीं है, आप इस तरीके से रिपोर्ट बना सकते हो दोस्तों। ये प्रिंट वाला छोटा सा आइकन दबाते ही आपका रिपोर्ट, जो भी आपका प्रिंटर डिफॉल्ट है आपके डिवाइसेस एंड प्रिंटर के अंदर आप देख पाओगे। हम प्रिंटर्स एंड स्कैनर्स के अंदर चले ले चलते हैं आपको, तो यहाँ पर जो भी प्रिंटर आपका डिफॉल्ट है, हमने यहाँ अभी डू पीडीएफ डिफॉल्ट करके रखा हुआ है, तो उसके अंदर ये चला जाएगा। तो इस तरीके से है। अब मैं ये रिपोर्ट यहाँ पर चला दिखा देता हूँ। तीसरा report print on letter pad. यदि आपका खुद का लेटर पेड प्रिंट का तैयार किया हुआ है तो यहाँ क्लिक कर दीजिए, प्रीव्यू दबा दीजिए, तो आपका लैब का नाम वगैरह नहीं आता। ये देखो, ये ब्लैंक छोड़ दिया। ये आपका ऊपर का जो पोर्शन है वो आपका लेटर पेड है और बाकी का जो रिपोर्ट है नीचे वो कंप्लीट तैयार हो गया है। लेटर पेड के अंदर हम हर एक रिपोर्ट सेपरेट पेज में आए वैसा बना के रखा हुआ है। इसके अंदर कोई भी कस्टमाइजेशन आपको चाहिए तो आप हमको व्हाट्सएप पे रिक्वेस्ट करोगे, हम करके देंगे। टोकन अमाउंट चार्जेबल बेस के ऊपर वन टाइम आपके पास से लेंगे। ये लेटर पेड हो गया। अब आएगी रिसिप्ट की बारी दोस्तों। ये हो गया, चार्जेस भी ले लिया, पेशेंट को रिसिप्ट देना है। तो देखो दो टाइप की रिसिप्ट बनाई है, receipt group wise, receipt test wise. मैं रिसिप्ट ग्रुप वाइज में क्लिक करके प्रीव्यू दबाता हूं। ये हाफ ए फोर साइज के अंदर हमने बनाया हुआ है, ए फाइव पेज के साइज के अंदर। ये देखो रिसिप्ट आ गया, आपके लैब का नाम एड्रेस आ गया, पेशेंट की डिटेल आ गई, कंप्लीट ब्लड काउंट, कोविड और सेरोलॉजी टेस्ट के जो भी चार्जेस हमने लिए हुए हैं वो टेस्ट वाइज ग्रुप के अंदर इसको ऐड होके आ गया और ये टोटल बन गया दोस्तों। इसको क्लोज करता हूं मैं, यहां पर मैं टेस्ट वाइज में चला जाता हूं और प्रीव्यू दबाता हूं, तो जितने भी अलग-अलग टेस्ट हैं टेस्ट के हिसाब से यहां पर पूरा लिस्टिंग आ जाएगा और उसके हिसाब से ये पूरा डिटेल बन जाएगा। तो इस तरीके से ये दोनों रिसिप्ट भी रेडी है दोस्तों, जिसको आप ए फाइव पेज के अंदर प्रिंट कर सकते हो। इसको अब मैं क्लोज करता हूं। मैं एक दूसरा एक टेस्ट बना लेता हूं, न्यू कर दिया, दूसरा एक रिपोर्ट बना लेता हूं ताकि आपको सेल रजिस्टर कैसा दिखेगा वो भी पता चले। पेशेंट का नाम लिख दिया, ये देखो अपने आप दो नंबर आ गया। इसको यहाँ 202 करना है तो आप मैन्युअली भी कर सकते हो जो नंबर देना है। सीबीसी ले लेता हूं मैं।
इसको मैंने क्रेडिट में डाल दिया। सेव कर रहा हूँ, ओके कर रहा हूँ, नो कर रहा हूँ। आप अब यहाँ पर देखोगे दोस्तों तो ये देखो दोनों चीज आ गई। इसके अंदर डॉक्टर का नाम लिखना रह गया, मैं डबल क्लिक करूंगा, चार्जेस में जाऊंगा, डॉक्टर रागिनी, अपडेट कर दिया। इस तरीके से आप एडिटिंग बहुत ही इजीली कर सकते हो। ये देखो तो यहाँ पर आप देख पाओगे कि आज के दिन का टोटल भी आ गया कि भाई कितना बिजनेस किया हुआ है, ये भी डिटेल मिल जाती है। और यहाँ पर ये सिलेक्ट ऑल करके आप प्रिंट लिस्ट दबाओगे तो इसका रिपोर्ट भी बन जाएगा। इसको आप प्रिंट लिस्ट कर, कर सकते हो कि आज के दिन में कितना बिजनेस किया हुआ है, इसका पूरा प्रिंट निकल जाता है। इसी तरीके से ये आप डिटेल को एक्सपोर्ट भी कर सकते हो एक्सेल के अंदर। कोई फॉर्मेट नहीं चाहिए, कोई रिपोर्ट नहीं चाहिए तो यहाँ पर से डिलीट भी कर सकते हो। बहुत सारे रिकॉर्ड हो गए तो फास्ट सर्च का बटन दबाकर आप पूरे सिंगल पेज के अंदर भी आप डिटेल देख सकते हो दोस्तों। तो यही है हमारा Lab Report और रिसिप्ट का सॉफ्टवेयर दोस्तों। इसका रिपोर्ट हमने बनाया हुआ है। रिपोर्ट में सेल रजिस्टर में चले जाओगे तो सब यहाँ पर दिखेगा। आप स्पेसिफिक टेस्ट वाइज सर्च कर सकते हो, पेशेंट के नाम वाइज आप यहाँ पर सर्च कर सकते हो। जैसे मैंने ममता लिख दिया तो ममता कुलकर्णी के नाम का डिटेल मिल जाएगा हमको यहाँ पर। आइटम नेम के अंदर हम कोविड लिख देंगे तो कोविड टेस्ट का आपको रिजल्ट आ जाएगा पूरा यहाँ पर। तो इस तरीके से हम सर्च भी कर सकते हैं। सिलेक्ट में चले गए, भाई मुझे यहाँ पर कोविड को सर्च करना है तो मैं कोविड को सर्च कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर आइटम ग्रुप नेम सिलेक्ट करूंगा और कोविड लिखूंगा तो कोविड रिलेटेड जितने भी डेटा होंगे वो हमको दिखाई देंगे। तो कौन सा टेस्ट, कौन सी डेट रेंज के अंदर भाई मैंने पूरे जनवरी महीने में कितने टेस्ट किए वो डेट रेंज भी आप दे सकते हो। यहाँ पर अकाउंट नेम की जगह यहाँ पर आप पार्टी नेम सिलेक्ट कर लो और पेशेंट का नाम लिखोगे तो वो पेशेंट के सभी रिपोर्ट्स पूरे साल में या पूरे महीने में कितने किए वो भी डिटेल आ जाती है, उसका अमाउंट भी आ जाता है। इस रिपोर्ट को आप यहाँ पर प्रिंट दबाकर प्रिंट भी निकाल सकते हो। कोई भी व्हाइट पेज रिपोर्ट को आप ये वाला एनवेलोप का बटन क्लिक करके यहाँ से एक्सेल के अंदर कन्वर्ट भी कर सकते हो दोस्तों। ये कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज हो गया, यहाँ पर एप्लीकेशन हो गया और यहाँ ओके प्रेस करोगे आप तो इस तरीके से आएगा। ओके दबा दीजिए, ये देखो ये पूरा डिटेल एक्सेल के अंदर ट्रांसफर हो गया। तो इस तरीके से भी आप इसको ट्रांसफर कर सकते हो पूरे रिपोर्ट को।
एक्सेल के अंदर। इसको प्रिंट भी निकाल सकते हो डायरेक्टली। तो ये हो गया आपका सेल रजिस्टर। स्पेसिफिक ग्रुप को आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हो, टेस्ट को ऐसे सिलेक्ट करोगे वही टेस्ट का आपको डिटेल मिलेगा। तो इस तरीके से भी जाता है पूरा रिकॉर्ड। तो ये है हमारा पैथ लैब का सॉफ्टवेयर दोस्तों यूटिलिटीज में। अब आएगा रीसेट Financial Year. हमने बाय डिफॉल्ट आपका Financial Year सेट करके दिया हुआ है 31/3/2023। आपको अब इसके आगे इसको यूज करना है तो रीसेट Financial Year में जाकर आप इसको 2024 भी कर सकते हो, 25 करो, 26 करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये पूरा Free Software है, आप इसको लाइफ टाइम यूज कर सकते हो। तो ये हो गया 2024। देखो कितना सिंपल है। तो इतनी सिंपल तरीके से ये सॉफ्टवेयर वर्क करता है। अब आते हैं इसके बैकअप के ऊपर। भाई ये मुझे लाइफ टाइम यूज करना है, काफी सालों तक यूज करना है। मैंने जो डेटा डाला है, समझो कंप्यूटर को फॉर्मेट वगैरह करना पड़ गया, तो ये सॉफ्टवेयर को मैं फिर से इसी डेटा के साथ रिट्राइव कैसे करूंगा? तो ये सॉफ्टवेयर का ओपन फाइल लोकेशन करके देखेंगे। ये देखिए सिर्फ इतनी फाइलें हैं यहाँ पर। तो आप ये पूरा फोल्डर जो Free Path Lab Software है प्रॉपर्टीज में चले जाते हैं। ये कितना है, सिर्फ 194 MB का फाइल है। पेन ड्राइव में पूरा का पूरा फोल्डर कॉपी कर लो। कॉपी करने से पहले ध्यान रखना है कि सॉफ्टवेयर चालू नहीं होना चाहिए, नहीं तो इसके अंदर ये जो डेटा की फाइल है डेटा फोल्डर के अंदर वो लॉक हो जाएगी, डेटा ही नहीं आएगा। तो सब इंपॉर्टेंट डेटा आपका यहीं पे स्टोर होता है अकाउंटेंट 12 के अंदर, लेकिन आप पूरा फोल्डर ही कॉपी पेस्ट कर लो, क्योंकि ये आपके जो रिपोर्ट्स वगैरह है वो भी यहीं पर बना के रखे हुए हैं। तो ये रिपोर्ट भी आपके आ जाएंगे और आपका डेटा भी आ जाएगा। पूरा सॉफ्टवेयर कॉपी पेस्ट करने के बाद जब आप फॉर्मेट करके पीसी को रेडी कर दो, यदि सी ड्राइव कोई फॉर्मेट करते हो तो इसको कुछ कॉपी पेस्ट करने की भी जरूरत नहीं है, इसको बैकअप को कॉपी कर लो। समझो दूसरे पीसी में ट्रांसफर करना है तो पूरा फोल्डर कॉपी पेस्ट कर लेने के बाद यहां पर हमने सेटअप फाइल में जाना है और सेटअप फाइल में जाकर केतन सपोर्ट वाला ये जो सपोर्ट सेटअप है इसको फिर से इंस्टॉल कर देना है। फटाक से इंस्टॉल हो जाएगा, लास्ट में एरर आएगा, इग्नोर प्रेस कर दीजिए, फिनिश कर दीजिए। ये होने के बाद ये फोल्डर के अंदर जो Free Path Lab वाला जो एप्लीकेशन फाइल है इसको राइट क्लिक करो, सेंड टू दबाओ, डेस्कटॉप कर दो, तो आपका ये फाइल डेस्कटॉप के ऊपर आ जाएगा इस तरीके से। अब ये चालू करोगे, सॉफ्टवेयर आपका डेटा पाथ भी ले लेगा और सॉफ्टवेयर आपका पुराना सॉफ्टवेयर आपका पुराने डेटा के साथ स्टार्ट हो जाएगा। इस तरीके से आप पूरा सॉफ्टवेयर मैनेज कर सकते हो। पूरा ब्लैंक सॉफ्टवेयर चाहिए तो डेटा चाहिए तो फिर से आप वेबसाइट पर से ही डाटा डाउनलोड कर लो। इस तरीके से भी आप मैनेज कर सकते हो दोस्तों। तो ये था हमारा Free Path Lab Software.
वीडियो अच्छा लगा, प्रोडक्ट अच्छा लगा, लाइक करो, शेयर करो, जितने भी दोस्तों को बताना है बताओ। किसी को ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो आप 500, 1000, 2000 रुपया उसके पास से लेकर यदि आप कंप्यूटर का बिजनेस करते हो या समझ में आता है तो ये प्रोडक्ट तो आप खुद सर्विस चार्ज लेकर के आप खुद इसको सेल भी कर सकते हो। हमसे कुछ हेल्प चाहिए तो व्हाट्सएप के नंबर nine seven two seven nine triple five one four के ऊपर आप हमारी हेल्प भी ले सकते हो। यही है हमारा सेटअप फाइल जो पूरा ओपन है। डाउनलोड का बटन दबाते वक्त आपको हम नहीं आपके मोबाइल नंबर पूछते, नहीं आपका पास से मेल आईडी पूछते हैं। आप सिर्फ डाउनलोड करो, एंजॉय करो, इसको यूज करो। कई लोग पूछते हैं कि आप Free क्यों देते हो। देखो, हम ये Free देने से हमारे दूसरे प्रोडक्ट प्रमोट होते हैं जो चार्जेबल है, लाइसेंस बेस है, तो इस हिसाब से हमारा बिजनेस भी बढ़ता है। और जो छोटे लैब वाले हैं जिनका बजट ही नहीं है उनकी सेवा भी हो जाती है। दोस्तों, हमें हमारे देश को आगे बढ़ाना है, देश को महान बनाना है, तो इस तरीके से एक दूसरे की हेल्प करके ही हम आगे बढ़ सकते हैं दोस्तों। तो यही हमारा मोटिव है। आज हम 15-20 साल से सॉफ्टवेयर की लाइन में काम कर रहे हैं, तो यही हमारा मोटिव है कि हमारे पास जो कुछ भी है वो रीजनेबल से रीजनेबल रेट के अंदर हम आपको ये सब सर्विस मुहैया कराए। दोस्तों, थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।